हेलो जैन दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। हम पुनः उपस्थित एक नए वीडियो में। आज आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। खासकर वैसे साथी, वैसे भाई बहन जिनको बहाली का इंतजार था, खासकर बिहार में पुलिस लाइन में जाने का, और उनकी इच्छा, चूंकि पिछले बार भी बहुत सारे साथी ऐसे भी थे जिनका नंबर छूट गया था, एक नंबर से, दो नंबर से, पॉइंट नंबर से, उनके लिए एक सुनहरा अवसर है। बिहार में Bihar Police का बहाली आ चुका है और आज से आवेदन स्टार्ट हो चुका है। इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पे आज से आवेदन स्टार्ट हो चुका है। इतना ही आपको कहेंगे, अगर आप इसके योग्य हैं, आप अपनी योग्यता देख लीजिए, हम आपको अभी दिखाएंगे। बने रहिए आपके घर में अगर कोई जो ऑलरेडी हमसे जुटे हुए हैं, अगर उनके घर में कोई अगर Bihar Police में जाना चाहता है तो उनके लिए वीडियो खासकर लाभदायक होगा। इसी कड़ी में आप बने रहिए। और चूंकि पढ़ना जरूरी है आपको, तो किरण पब्लिकेशन का बुक है, इस बुक को पढ़िए, प्रैक्टिस सेट है। और जितने बार 2010 से लेकर 2022 में 22 तक जो भी Bihar Police का एग्जाम हुआ है उसका भी सॉल्व, यानी पूछा हुआ प्रश्न को सॉल्व किया हुआ 25 सेट है और ये प्रैक्टिस सेट है, यानी प्रैक्टिस कीजिए। इसमें हिंदी है, सामाजिक विज्ञान है, अंग्रेजी, गणित विज्ञान, सामान्य ज्ञान, समसामयिक, यानी करंट अफेयर ऑल इसमें जो पूछा जाएगा। दो बुक आप लेते हैं तो आपकी सफलता सुनिश्चित है। बहुत है, चूंकि ये सॉल्व का मतलब हुआ पूछा हुआ प्रश्न, उसको बना लीजिए और साथ में प्रैक्टिस कर लीजिए, आसान है। इसका वीडियो का नीचे में लिंक डाल देंगे। अगर ऑनलाइन नहीं खरीदना है तो आप ऑफलाइन में चले जाइएगा, बिंदास, अच्छा बुक है। चलिए अब हम बात करते हैं ये आवेदन नोटिफिकेशन जो आज से चालू हुआ है उसको लेके हम देखते हैं, ठीक है। स्क्रीन पे देखिएगा, देखते हैं, ठीक है। चलिए, आपकी जो भी योग्यता है, अगर योग्यता चेक करना है तो आप एक साइट है, इस साइट को डालिएगा गूगल अपने मोबाइल में। वैसे तो फेमस साइट ये भी है, आप उससे भी देख सकते हैं, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। ये कोई मेरा साइट नहीं है, ये अच्छा साइट है। उसी प्रकार एक साइट है online, online update S T M, online update S T M dot in मारिएगा, इसमें आपका साइट खुलेगा। इसमें आप जाएंगे नीचे तो सभी कुछ है। नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद latest job Bihar police constable recruitment जो बारहवीं पास है उनके लिए, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके स्क्रीन पे ये खुलेगा, Bihar Police नई भर्ती, केवल बारहवीं पास, आप किसी भी स्ट्रीम से पास हो, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स सभी एलिजिबल है। और आवेदन देखिए कैसे क्या है, ठीक है। एज लिमिट सभी पे हम बात करने वाले हैं संक्षिप्त में। आपका जो भी कुछ होगा Bihar Police बारहवीं पास के लिए सब देखिए यहाँ स्क्रीन पे।
आ, केवल बारहवीं पास है और आप Bihar Police भर्ती का इंतजार कर रहे हैं तो आपका इंतजार की घड़ी जल्दी समाप्त होने वाली है, क्योंकि Bihar Police Constable के पदों पर कुल इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर बहाली है। आगे चलते हैं। ये, ये जो एग्जाम करवा रही है, कौन करवा रही है? केंद्रीय चयन परिषद यानी सी एस बी सी के द्वारा लिया गया ये है। और ये सब जानिए, चूंकि आप जानने कुछ कुछ जानना चाहिए। Bihar Police Constable रिक्रूटमेंट 2023 के नाम से ये बहाली है और भारत के सभी नागरिक किसी भी स्टेट के हैं, अदर स्टेट के, वो भी इसमें एलिजिबल हैं। कितने पद पे? इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे। इसमें योग्यता बारहवीं पास है। ऑनलाइन आपको आवेदन होगा जो आज से स्टार्ट हो चुका है। आवेदन बीस छः यानी आज से आवेदन स्टार्ट चलेगा और अगले महीना यानी जुलाई के बीस यानी एक महीना चलेगा। ठीक है, आधिकारिक वेबसाइट है, इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। आगे भी देख लीजिए कुछ कुछ। या जो इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट पर जो बहाली है, इसमें जो पुरुष साथी है उनके लिए मात्र तेरह हजार चार सौ अट्ठासी सीट है और महिला के लिए सात हजार नौ सौ तीन सीट है। दोनों को मिला के एक हजार तीन सौ इक्यानवे सीट पे बहाली होना है। ठीक है, अब बात रहा Bihar Police Constable का जो फी है वो कितना क्या है। जो भी अनरिजर्व्ड में आते हैं यानी जो सामान्य वर्ग में आते हैं, ओबीसी में, ईबीसी में आते हैं या बीसी टू में आते हैं, या जो भी अदर राज्य से यूपी, बंगाल, झारखंड, अगर वो भी बिहार में बनना चाहते हैं, उन सभी के लिए छः सौ पचहत्तर रुपये का फी कटेगा, चालान ऑनलाइन ही पैसा कटेगा। लेकिन कोई भी महिला हो या S C S T, S C हो या एस टी हो, महिला में कोई भी general, E W S, S T, S T, कोई भी महिला बस हो तो महिला का मात्र एक सौ अस्सी रुपया लगेगा। ध्यान से बोल रहे हैं महिला साथी लोग, ध्यान से Form भर लीजिएगा। अगर आपकी हाइट ठीक है, आप अपना हाइट भी देख लीजिए, शैक्षणिक योग्यता के साथ हाइट कितना मांगा है। यहाँ देखिए आप, ये एज है, एज कितना है वो आप देख लीजिए। जो भी जनरल में आते हैं, मेल या फीमेल, मेल या यानी पुरुष या स्त्री कोई भी, तो मिनिमम जो आपका एज होना चाहिए अट्ठारह साल और मैक्सिमम पच्चीस साल। उसी प्रकार जो पिछड़ा वर्ग में आते हैं, बीसी में आते हैं और पुरुष है, एम का मतलब पुरुष वर्ग है, उनका मिनिमम उम्र जो चाहिए अट्ठारह साल और मैक्सिमम सत्ताईस साल। ध्यान से नोट कीजिएगा। उसी प्रकार कोई पिछड़ा वर्ग में एफ का मतलब फीमेल महिला है तो उनका मिनिमम अट्ठारह साल और मैक्सिमम अट्ठाईस साल चलेगा। इसी प्रकार जो पुरुष वर्ग है, एम मतलब पुरुष, ईबीसी यानी जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग में आते हैं ऐसे पुरुष अभ्यर्थी, उनका मिनिमम उम्र होना चाहिए अट्ठारह साल, इतना तो होना ही चाहिए, अधिक से अधिक सत्ताईस साल तक हैं।
तो आप एलिजिबल है Bihar Police Constable का Form भरने के लिए। इसी प्रकार अत्यंत पिछड़ा वर्ग में कोई भी महिला है तो मिनिमम 18 साल होना चाहिए, 18 से कम नहीं, अधिक से अधिक 28 साल तक आप Form भर सकते हैं। इसी प्रकार कोई भी एससी में है, अनुसूचित जाति में पुरुष हो या स्त्री हो, उनका न्यूनतम 18 साल और अधिक से अधिक 30 साल तक आपको आरक्षण दिया गया। उसी प्रकार कोई अनुसूचित जनजाति में आते हैं, पुरुष हो या स्त्री, उनका मिनिमम 18 साल और अधिक से अधिक आपका 30 साल होता है। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपका एज है। एज के बारे में बताया गया है कि न्यूनतम कितना होना चाहिए और अधिकतम कितना होना चाहिए, सभी को बताया गया है। मैं स्क्रीन पे भी चेक कर लूँ जिससे कि ये लगे कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, बहुत बढ़िया क्वालिटी है और पढ़ाई करते रहिए। दूसरे, अभी बिहार में बाहर आया हुआ है चूंकि बहाली को लेके, एक तरफ बीपीएससी के द्वारा बिहार शिक्षक बहाली को होना है और दूसरे तरफ आपको सीएसबीसी के द्वारा Bihar Police Constable की बहाली होनी है। इसी प्रकार पोस्ट का डिटेल देख लीजिए, किसको कितना, इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे जो पोस्ट है तो जनरल वाले को कितना कितना सीट दिया गया। देखिए, जनरल वाले जो भी है उनको आठ हज़ार पाँच सौ छप्पन सीट दिया गया। जो भी पिछड़ा वर्ग में आते हैं, पुरुष या स्त्री कोई भी हो, दो हज़ार एक सौ चालीस पोस्ट है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग में पोस्ट दिया गया सौ छः सौ पचहत्तर पोस्ट, ठीक है। एससी में आपको एक सौ अस्सी, एसटी में इतना, ऑल फीमेल में इतना। जब सभी को जोड़िएगा आठ दो दस छः, शायद ये गलत लग रहा है, इसमें मिला लीजिएगा आप टोटल पोस्ट क्या है। आप इसमें डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा वो डॉक्यूमेंट भी आप रख लीजिएगा। पहला, आप आवेदक होंगे जो भी आपके घर में भरेंगे, उनका आधार कार्ड, उनका पैन कार्ड जो भी है, दसवीं कक्षा का अंक प्रमाण पत्र एवं प्रमाण पत्र यानी मार्कशीट भी रख लीजिएगा और साथ में एक प्रमाण पत्र आपको मिलता है ओरिजिनल, वो भी रख लीजिएगा। उसी प्रकार बारहवीं कक्षा का आप मार्कशीट और उसके साथ एक सर्टिफिकेट आता है वो भी रख लीजिएगा और लेटेस्ट फोटो खिंचवा लीजिएगा, हिंदी इंग्लिश में हस्ताक्षर होगा और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, और चूंकि जिस मोबाइल नंबर से आप करिएगा उसमें ओटीपी जाएगा, यानी उस मोबाइल नंबर पर रिचार्ज होना चाहिए, कभी-कभी होता है। और Form अपने से मत भरना, हम बता दिए, सुन लीजिए और चले जाइएगा कहाँ, आप साइबर कैफे चले जाइएगा। तो ये आपका Form है। और हाइट भी आप बोलेंगे तो देख लीजिए, हाइट, हाइट आप देख लीजिए, जो भी सामान्य वर्ग में है, अनारक्षित है एवं पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम, न्यूनतम एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर चाहिए। ये पुरुषों की बात हो गई है। जो भी पुरुष साथी हैं जो अनरिजर्व्ड में आते हैं और साथ में जो भी पिछड़ा वर्ग में है यानी बीसी टू के पुरुष, उनका एक सौ पैंसठ। उसी प्रकार जो भी अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी ईबीसी में आते हैं तो वैसे पुरुष साथी के लिए न्यूनतम एक सौ साठ सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए। उसी प्रकार जो एससी एवं एसटी में पुरुष वर्ग आते हैं उनका न्यूनतम हाइट एक सौ साठ होना चाहिए, एक सौ साठ या इससे ऊपर है तो बल्ले बल्ले। इसी प्रकार कोई भी महिला हो, सभी वर्गों की महिला, general, EWS, SC, ST, EBC, BC two, कोई भी महिला हो उनका न्यूनतम मात्र एक सौ पचपन सेंटीमीटर चाहिए, एक सौ पचपन से कम नहीं। कोई भी महिला हो, किसी भी जाति की हो, एक सौ पचपन सेंटीमीटर होनी चाहिए।
ठीक है। इसके बाद आपका फिजिकल का है, पहले आप रिटन एग्जाम होगा, पहले आपका ऑब्जेक्टिव एग्जाम होगा, जब पास कर जाइएगा, क्वालिफाइंग हो जाइएगा, इसके बाद आपका फिजिकल होगा। तो फिजिकल में आपको सांस फुलाना पड़ेगा वगैरह वगैरह, ये सब बात की बात है। पहले आपको एग्जाम पास करना है, पॉजिटिव के साथ आपको आगे बढ़ना है, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए इसी कड़ी में आपको हम बता दें, यहाँ देखिएगा, ये देखिए सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, ये भी बहुत फेमस साइट है, इसमें भी जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। और आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आपको देखिए यहाँ अप्लाई ऑनलाइन, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने साइट खुलेगा। तीन चरण में आपका काम होगा। पहला रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन में आपको अच्छे से नाम, आधार कार्ड नंबर सब लिखना है, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद एप्लीकेशन को भरना है, इसके बाद लास्ट में आपका ये होगा। मान लीजिए मैं रजिस्ट्रेशन करता हूँ, इस पर क्लिक किए, जैसे ही मैं क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद आपको बोला है पंजीकरण और भुगतान करने के लिए दिशा निर्देश, तो हिंदी में तो हिंदी में, जो साथी इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो इंग्लिश पे क्लिक करके पढ़िएगा। आप इसको बढ़िया से पढ़ लीजिएगा। पंजीकरण और भुगतान करने से पहले एक महत्वपूर्ण नोट है, आवेदक का नाम यानी दसवीं, दसवीं के अनुसार होना चाहिए, आपके दसवीं के मार्कशीट में जो है वो होना चाहिए। और इसमें केवल भारत के नागरिक Form भर सकते हैं, Bihar Police का यानी अदर स्टेट के भी अलाउड है। मोबाइल नंबर सही दीजिएगा, ईमेल, ईमेल आईडी भी दीजिएगा, ये सब वगैरह वगैरह है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ भी बता दिया गया है, ठीक है, कि आपको किस तरह आपको आरक्षण मिलेगा, सभी कुछ है, कोई गलत नहीं है। आपको इसको पढ़ लीजिएगा बढ़िया से। Form में कैसे क्या पैसा लगेगा यहाँ भी बताया गया है। सभी कोटि के गैर अधिवास नॉन डोमिसाइल उम्मीदवार यानी जो भी बिहार से बाहर के हैं, पुरुष है उनको छः सौ पचहत्तर और महिला को भी छः सौ पचहत्तर लगेगा जो बिहार के बाहर है। और उसी प्रकार जो सामान्य वर्ग में बिहार के निवासी हैं उनको छः सौ पचहत्तर रुपया, और महिला अगर सामान्य वर्ग में आती है तो उसको एक सौ अस्सी रुपया। इसी प्रकार ई डब्ल्यू एस वाले को भी छः सौ पचहत्तर रुपया जो पुरुष वर्ग है, और महिला का तो एक सौ अस्सी लगेगा ही। खाली अदर स्टेट की जो भी महिला होगी, अदर राज्य की महिला, उनको छः सौ पचहत्तर रुपया लगेगा। लेकिन जो बिहार की बेटी है, किसी भी जाति में आती है, general, E W S, S C, S T, सभी को एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी यानी एक सौ अस्सी रुपया मात्र लगेगा। पुरुष वर्ग को देख लीजिएगा, जो ई बी सी में आते हैं या बी सी टू में, उनको छः सौ पचहत्तर रुपया, जो एस सी एस टी में आते हैं उनको एक सौ अस्सी रुपया, और जो ट्रांसजेंडर है उनको भी मात्र एक सौ अस्सी रुपया, पुरुष और स्त्री सभी के लिए। इसको आप पढ़ लीजिएगा और साइबर कैफे में चले जाइएगा आराम से, जो भी मैट्रिक में proceed to register and payment, इसके बाद अगला प्रोसेस चलेगा। तो कहने का मतलब ये हुआ, आपको मैंने बताने का प्रयास किया और शायद अच्छा भी लगा होगा, क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर बताते हैं तो आपको समझना तो पड़ेगा, ठीक है। तो यही था नोटिफिकेशन पे आपका वीडियो था। और हम एक चीज़ आपको बता दें जो आपको याद रहे कि आप लोग बोलते हैं साइट, तो आप गूगल में जाके गूगल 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 में जाके आप इस पे भी जाके देख सकते हैं, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, ठीक है, सरकारी रिजल्ट ये खोलिएगा, इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा पढ़ने के लिए, ठीक है। या तो ये खोल लीजिए, और नहीं तो एक और साइट है अपडेट ऑनलाइन, ऑनलाइन ये भी बढ़िया साइट है, इस पे भी जाके online update S T M, S T M dot in मारिएगा, इस पे सारा व्याख्यान दिया हुआ है, दोनों साइट पे जाके आप देख लीजिए, ठीक है। कोई दिक्कत हो कोशिश कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच, भाई बहन के बीच वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, मेरे लिए नहीं, इसलिए हम बोल रहे हैं चूंकि किसी को काम आ जाए, अगर मेरे समझाने के तरीका उनको समझ में आ जाए, ठीक है। साइबर कैफे जाके सभी डॉक्यूमेंट को फाइलिंग करके ले जाना है, ठीक है। खासकर महिला साथी, आपको मैं बता दूं, आप लोग एक गलती करते हैं, जिनको जो विवाहित महिला है, शादीशुदा, वो अपने पति का मोबाइल नंबर दे देती है। ऐसा गलती मत कीजिएगा, ऐसा गलती बिल्कुल नहीं करना है। मोबाइल नंबर आपको अपना देना है जो आपके पास रहता है, ठीक है। और इसमें रिचार्ज होना चाहिए पहला, दूसरा ईमेल आईडी, ये सब चीज़ ईमेल आईडी हमेशा के लिए बना लीजिए, इसको डायरी में लिखिए, ईमेल आईडी और पासवर्ड जो होता है, ठीक है, ये दो चीज़ आपको कंपलसरी देना है, ठीक है। आधार कार्ड लेके जाइएगा, आधार कार्ड में जो भी आपका नाम है, आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड, इसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट है टेंथ का, ट्वेल्थ का, यानी बारहवीं स्तर पे ये होगा, तो सभी डॉक्यूमेंट, अंक पत्र, प्रमाण पत्र सब लेके जाइएगा। और बाद बाकी कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट कीजिएगा, और बाद बाकी तो हम वीडियो लाते ही हैं आपके। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।